गुड मॉर्निंग, मेरे नए YouTube channel TSRS trader channel में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। थर्टी डेज चैलेंज का आज पहला दिन है, 1 नवंबर। आज हमने टोटल दो ट्रेड लिए हैं। <clears throat> वेट गाइस, आज हमने टोटल दो ट्रेड लिए हैं। ये पेपर ट्रेडिंग में दिखा रहा हूँ गाइस, क्योंकि अलाउ नहीं है ज़ीरोधा का ओरिजिनल पीएनएल दिखाना, बट ये भी रियल है, समझ लीजिए। आज हमने टोटल कितने ट्रेड लिए और क्यों ट्रेड लिए वो भी आपको हम दिखा देते हैं। सबसे पहले मार्केट ओपन हुआ। मार्केट जब भी ओपन होता है तो पहले कैंडल पे हम एंट्री नहीं लेते हैं। <clears throat> इस कैंडल को आपको हमेशा अवॉइड करना है। पहले कैंडल पे कोई कंफर्मेशन नहीं आएगा कि कहाँ जाएगा। सबसे पहले मार्केट एसएल हंटिंग किया, इसीलिए हमने पहला जो ट्रेड है वो हमने पहला ट्रेड यहाँ पे बनाया जब नौ बज के बीस मिनट में। उसके बाद में हमारा एसएल हिट हो गया, क्योंकि हमने बहुत ही यहीं पे ही एसएल कर दिया था, जिसके वजह से हमारा एसएल हिट हो गया। उसके बाद में ये देखिए दोस्तों, एक मिनट गाइस, ये देखिए, ये पहले हमने ट्रेड लिए, ये ट्रेड लिए जिसमें हमारा, एक मिनट, <clears throat> जिसमें हमारा एसएल हिट हो गया उन्नीस एक सौ पचास का पी, जिसमें तेरह सौ पचास रुपये मात्र एसएल गया। और वो भी मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। ये देखिए, <clears throat> यहाँ पे हमने एंट्री लिया, उसके बाद में हमें टारगेट दिया, टारगेट देने के बाद में रिवर्स मार दिया, रिवर्स किया, यहाँ पे हमारा एसएल हुआ। उसके बाद में यहाँ से एक सपोर्ट रेजिस्टेंस था जिसका रेजिस्टेंस ले रहा था, पहली रेड कैंडल पे हमने एंट्री लिया, दिखा देता हूँ दो मिनट। ये हमारी पहली रेड कैंडल पे एंट्री हो गया। एंट्री हमने लिए क्योंकि रेजिस्टेंस ले रहा था, हमें पता है ऊपर नहीं जाएगा, पहले एसएल हंटिंग करेगा। अकॉर्डिंग टू एसएल हंटिंग हमने ये एंट्री लिया। उसके बाद में इजीली हमने वन, वन इस टू वन का टारगेट हमने यहाँ से लेके हमने यहाँ से लेके यहाँ तक कैप्चर किया। कैप्चर करने के बाद में थोड़ा सा वेट करने के बाद में हमें एक दूसरा एंट्री मिला यहाँ कहीं पे। ये हमारा सपोर्ट लेवल है, ये सपोर्ट लेवल है उन्नीस हज़ार का एक राउंड लेवल। यहाँ से मार्केट ने सपोर्ट लिया। ये पहली ग्रीन कैंडल पे हमारी एंट्री हो गई थी, पहली ग्रीन कैंडल पे हमारी एंट्री हो गई थी। ये देखिए, ये कॉल साइड में हमने एंट्री बनाया यहाँ पे। उसके बाद में हमने यहाँ पे दो बार एंट्री बनाया, इसीलिए एंट्री बनाया, उसका रीज़न भी आपको बता देता हूँ। कभी भी आप ट्रेड लेंगे हमेशा एक बात याद रखिएगा, आपको क्या करना है, आपको जैसे पी बाय करना है तो या सी बाय करना है, कॉल पुट जिसको आप लोग जानते ही होंगे, तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, आपका जो कैपिटल है, आपके कैपिटल को चार भाग में डिवाइड करना पड़ेगा दोस्तों। चार भाग में डिवाइड इसीलिए करना पड़ेगा क्योंकि दो पुट साइड के लिए, दो पुट साइड के लिए एंड दो सी बाय करने के लिए, कॉल साइड में जाने के लिए। ये इसीलिए करना है क्योंकि इससे आपका ट्रेडिंग स्टाइल बेस्ट हो जाएगा और कभी लॉस नहीं होगा आपको। इसमें आपको मैं बता देता हूँ, मेरी जो पहली एंट्री थी मैंने यहाँ पे एंट्री ले लिया, कैंडल क्लोजिंग हुआ वहीं पे मैंने एंट्री ले लिया। उसके बाद में थोड़ा सा नीचे आया, यहाँ पे मैंने दोबारा एंट्री बनाया। आप देख सकते हैं ये मेरा पहला कॉल की एंट्री हो गई, उसके बाद में ये मेरा दूसरा कॉल की एंट्री होगा। दोनों लेने के बाद में ये हमने वन इस टू वन का टारगेट फिर से अचीव किया। उसके बाद में आप देख सकते हैं नौ बजे से साढ़े नौ बजे से लेके दस बजे से लेके एक घंटा हो गया है, मार्केट इसी रेंज में, इसी रेंज में, इसी रेंज में घूम रहा है दोस्तों। अभी फुल टू फुल साइडवेज है, तो साइडवेज में अपना कैपिटल सेव करना सीखिए और कोशिश कीजिए कि कम से कम ट्रेड लें, इससे आपका ब्रोकरेज बचेगा और दूसरा आप ओवर ट्रेडिंग से बचेंगे, आपका साइकोलॉजी, माइंड सेटअप सारा चीज़ें अच्छा रहेगा।
हमारा टेलीग्राम चैनल है, Free telegram channel है, लाइफ टाइम फ्री है। वहाँ पे हम एजुकेशन पर्पज़ से आपको जो हम ट्रेड लेते हैं वो आपको ट्रेड बताते हैं कि इसको आप एजुकेशन पर्पज़ से देख सकते हैं। तो TSRS traders के नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन कर लीजिए, कोई भी पैसा नहीं लगेगा। और दूसरा, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, और अगर आपको वैल्यूबल लगता है तो उसको दोस्तों को शेयर भी कर दीजिए ताकि कुछ सीखने को मिले। हमने मात्र दो लाख रुपए फंड ऐड किए थे इसमें और टोटल हमने गेन किए हैं पचास हज़ार एक सौ साठ रुपये। टोटल हमारी जो आज की जो ट्रेडिंग है, टोटल हमने एक, दो, तीन, चार ट्रेड यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। बट ये जो है ये हमारा एसएल हिट हो गया था, उसके वजह से दिख रहा है। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं आपको कल एक नए वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.